Hello my dear students, good afternoon. My dear students, today we are going to learn unit 7 chapter 1 a kite. My dear students, आज हम English वन में सेवन यूनिट का फ़र्स्ट चैप्टर जिसका हम आज रिवीजन करेंगे। ओके तो first a kite learn and enjoy this poem. तो ये पोएम में क्या बताया है? तो I often sit and wish that I could be a kite up in the sky and ride upon the breeze and go whichever way I chance to blow right तो यहाँ पे क्या बताया है कि I often sit I often sit and wish कि मैं बैठा हूँ तो मतलब विश करता हूँ। क्या विश कर रहा है? या ये पोएम में एक छोटा बच्चा है, वो विश कर रहा है। क्या विश कर रहा है? I could be a kite up in the sky जो मैं स्काई में काइट होता and ride upon the breeze and go whichever way chance to blow. तो वो क्या करता? ब्रीज यानी कि हवा, जिस तरह हवा बहेगी उस साइड में वो हवा के साथ बच्चे को काइट बन के क्या करना है, उसको आसमान में उड़ना है, बहना है। Whichever way I chance to blow मुझे जहाँ पे भी मौका मिलेगा, मुझे जहाँ पे भी चांस मिलेगा, मतलब जिस तरफ हवा बहेगी मैं उस तरफ हवा के साथ मैं भी आसमान में हवा के साथ उड़ना चाहता हूँ। तो ये पोएम में छोटा बच्चे की विश है कि जो मैं काइट होता तो मैं क्या करता, राइट। ये छोटा बच्चा है, वो बैठा है तो उसको उसके दिमाग में मतलब उसको ऐसा विचार आता है कि मैं जो काइट होता तो मैं हवा की तरह उसके साथ वो जिस तरफ ब्रीज यानी कि हवा बहेगी मैं उस तरफ उसके साथ क्या करता, राइड करता, मतलब हवा के साथ वो बहना चाहता है। तो ये थी फर्स्ट हमारी यूनिट सेवन की पोएम काइट। उसमें न्यू वर्ड्स है, हम देखते हैं। तो न्यू वर्ड्स है first blow, right. Blow, blow means जो हवा बहती है तो blow. Breeze, breeze means wind, हवा। चांस, चांस मीन्स क्या, मौका, मतलब मौका मिलना। काइट, काइट यानी आपको सबको पता है, काइट यानी पतंग, राइट। सिट यानी कि बैठना, राइट। तो यहाँ पे टू सेंटेंसेस दिए गए, लेट्स रीड. फर्स्ट सेंटेंस लिखा है using kite word, right. First sentence जो लिखा है उसमें काइट वर्ड का यूज़ किया। तो क्या लिखा है sentence, I can fly a kite, I can fly a kite. Second sentence लिखा है I love to sit under a tree. तो ये सेकेंड सेंटेंस बनाया है, उसमें कौन सा वर्ड यूज़ किया है, sit. I love to sit under a tree.
Now next देखते हैं हम reading is fun. Reading is fun, इसमें क्वेश्चन आंसर्स दिए गए जो हम देखने वाले हैं आज। क्या है question answer? What does the child wish to be? Child क्या विश करता है, उसको क्या बनना है? तो चाइल्ड को क्या बनना है, वो क्या बनना चाहता है? काइट बनना चाहता है, right. What does the child wish to do with the breeze? Child breeze के साथ क्या करना चाहता है? वो चाइल्ड भी ब्रीज के साथ आसमान में बहना चाहता है, उड़ना चाहता है, right. Next, let's talk. What would you like to be? आपको क्या बनना है, आप क्या बनना चाहते हो? यस, आपको क्या बनने की इच्छा है, आप क्या बनना चाहते हो? तो वो यहाँ पे आंसर लिखना है। Next, imagine you are a bird in the sky, describe what you will feel when you see a kite flying near you, right. यहाँ पे आपको इमेजिन करना है, सोचो कि आप बर्ड हो इन the sky, आप आसमान में आप बर्ड हो और आप उड़ रहे हो, right. Describe what you will feel when you see a kite flying near you. अब आप आसमान में आप उड़ रहे हो, आप इमेजिन करो, सोचो कि आप बर्ड हो, राइट, और आप आसमान में उड़ रहे हो, आप उड़ते हो और आपके बाजू में काइट फ्लाइंग हो रही है, आपके पास में मतलब पतंग उड़ रही है, तो आप कैसा फील करोगे, तो आपको बताना है, राइट। हम यहाँ पे मतलब ये हमारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, बट हम रेगुलर स्कूल में होते तो हम ये एक्टिविटी करते, मतलब हम सारे बच्चे को पूछते कि आप कैसा फील करोगे, आप उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हो, राइट। नेक्स्ट, से अलाउड, ये जितने भी वर्ड्स है उसको हमें बोलना है। Do you know more words with this sound, और आपको ये सेम साउंड के और कोई वर्ड्स है तो आपको बताना है, राइट। तो फर्स्ट वर्ड है ब्राइड, राइट। फर्स्ट क्या है? Bride, B R I D E bride, और उसके से जैसा सेम साउंड हम बोल सकते हैं ride, R I D E ride. Next है kite, K I T E kite. Next R I D E ride, S I D E side, S K Y sky, C A R T cart. Cart के जैसा सेम राइमिंग वर्ड हम बोल सकते हैं क्या? C A R T cart, P A R T part. Next C H A N C E chance, तो चांस का राइमिंग वर्ड हम बोल सकते हैं dance, chance dance, right. Next है fast, F A S T fast, तो फास्ट का राइमिंग वर्ड हम बोल सकते हैं past, P A S T past. और नीचे दिया गया है पार्ट, ये पार्ट कार्ट हो गए दोनों एक दूसरे के rhyming word, yes, part cart. Next हम देखते हैं let's share.
What are the different things that fly in the sky? ऐसी कौन सी दूसरी थिंग्स है जो आसमान में उड़ सकती है, right. Next, if you had wing where would you fly? अगर आपके पास विंग्स है तो आप कहाँ पे उड़ के जाना चाहते हो? तो ये आपको आपके फ्रेंड्स के साथ ही आपको शेयर करना है कि आसमान में ऐसी कौन सी थिंग्स है जो उड़ सकती है। एक तो fly, aeroplane, yes, birds, yes, helicopter, rocket, yes और नो। नेक्स्ट है if you had wings, अगर आपके पास विंग्स है तो आप उड़ के कहाँ जाना चाहोगे, right. Next, trace on the rain patterns. इसमें डॉटेड लाइन है वो आपको ट्रेस करनी है, मतलब ऐसे आपको ड्रॉ करना है। यस, ये एक एक्टिविटी है, like this way you have to draw. Yes, now next, use the pictures clues to draw pictures of the day sky and night sky in the window. Colour the picture, right. अब आपको इसमें क्या करना है, देखो यहाँ पे फोर पिक्चर्स दिए गए, एक stars, rainbow, moon, sun, right. तो अब ये डे स्काई, ये फर्स्ट पिक्चर है, ये पिक्चर में क्या है, डे स्काई, राइट। तो डे स्काई में क्या दिखेगा हमें, सन एंड रेनबो। यस, तो यहाँ पे आपको ड्रॉ करना है सन, यस ऐसे, और आप क्या ड्रॉ करोगे, रेनबो, लाइक this way, और उसके अंदर आपको कलर करना है। Is it clear? फिर ये है नाइट स्काई, यस, तो नाइट स्काई में आप क्या ड्रॉ करोगे, स्टार्स, यस और नो, और मून, यस। तो ये आपको ऐसे पिक्चर्स ड्रॉ करने हैं और उसके अंदर आपको कलर करना है। Is it clear? Yes, okay. Now next, you see them all in the sky, fill in the blanks choosing word from the box. Okay, तो बॉक्स में दिए गए हैं stars, sun, cloud, rainbow, moon. Yes, तो ये पिक्चर्स दिए गए, आपको उसके नेम लिखने हैं। तो फर्स्ट पिक्चर इसका है S U N, sun. Next है rainbow, moon, stars, clouds. Is it clear? Yes. Now next हम देखेंगे, अब ये नोटबुक की एक्सरसाइज है जो अब हम देखेंगे, right. Unit seven chapter one, a kite, new words. New words first है blow, B L O W, blow. Blow means a gentle wind, एकदम ठंडी सी धीरे धीरे पवन हवा बह रही है तो उसको हम बोलेंगे blow. Is it clear? Next है chance. Chance means when you are not sure about something, right. कुछ ऐसे थिंग्स है उसके लिए आप श्योर नहीं हो, बट आप उसके ऊपर आप कोई चांस मतलब चांस लेना चाहोगे, राइट। हम क्या बोलते, कुछ ऐसा है तो हम बोलते हैं कि एक चांस करते हैं, राइट, हम उसके लिए श्योर नहीं होते, that means chance. Next kite. Kite means a light paper that is attach with a long string and flown in the wind. Kite a light paper, kite का पेपर आप देखना एकदम लाइट होता है, एकदम पतला होता है, is attach with a long string. String means धागा, राइट। तो काइट को एक लंबे धागे से बांधा होता है and flown in the wind, और वो विंड यानी कि हवा में उड़ता है, उसको हम बोलेंगे काइट। नेक्स्ट है सिट। सिट मीन्स, वैसे तो सिट मीन्स बैठना, बट यहाँ पे पूरा उसका मीनिंग लिखा गया है। To be a position in which you bottom, your bottom is resting on a chair, ground etcetera. आप चेयर के ऊपर बैठे हो या तो नीचे ग्राउंड के ऊपर बैठे हो, मतलब आपको रेस्ट मिलता है, आराम मिलता है, मिलता है, बराबर। तो एक ऐसी पोजीशन है जो आप बैठते हो तो आपको आराम मिलता है। Is it clear? Now next हम देखेंगे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन जो हमने ऊपर रीड की है टेक्स्ट बुक में, राइट। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? What does the child wish to be? What does the child wish to be? Child क्या विश करता है? The child wishes to be a kite, right. Child को क्या बनना है? काइट बन के उसको हवा के साथ उसको भी बहना है, वो भी बहना चाहते हैं। तो child wishes to be a kite. Now next, what does the child wish to be to do with the breeze? What does the child wish to do with the breeze? Child को ब्रीज के साथ क्या करना है, वो क्या विश मांग रहा है? The child wishes to ride upon the breeze and go whichever way he she was chance to blow by the breeze, right? तो वो क्या विशेष मांग रहा है कि उसको भी ब्रीज के साथ क्या करना है, राइड करना है, जिस तरफ हवा बहती है उस तरफ उसको बहना है, उसको काइट बन के आसमान में बहना है। Next, what would you like to be? आप क्या बनना चाहते हो? I would like to be a bird. क्यों बर्ड बनना है? क्योंकि आप बर्ड बनते हैं तो बर्ड के पास क्या होता है, विंग्स होती है, तो विंग्स के थ्रू बर्ड आसमान में उड़ सकता है, तो आप भी आसमान में बर्ड की तरह उड़ पाते हो, राइट। इसीलिए यहाँ पे आंसर लिखा है I would like to be a bird. हाँ, आपको बर्ड नहीं और कुछ आपको बनने की इच्छा है तो आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हो। Is it clear? Now next है imagine you are a bird in the sky, describe what you will feel when you see a kite flying near you. ये मैंने आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन किया था, राइट। क्या है ये क्वेश्चन में?
कि आपको इमेजिन करना है कि आप आसमान में आप बर्ड बन के उड़ रहे हो और आपके बाजू में काइट उड़ रहा है, फ्लाइंग करते करके आपके बाजू में वो क्या आया, काइट आई और आपने वो काइट को देखा उड़ते हुए, राइट। तो आप क्या फील करोगे वो यहाँ पे आपको लिखना है। तो मैंने आंसर यहाँ पे लिखा है, if I were a bird I would feel very excited. मैं क्या फील करती, very excited to see kite flying near me, कि मेरे बाजू में काइट उड़ रही है तो वो देखने के लिए मैं बहुत ही वो देखकर मैं बहुत ही एक्साइटेड हो जाती। और I would flow I would follow the kite and try to catch it and tear it off with my beak. और मैं क्या करना चाहती कि वो काइट को फॉलो करती, काइट को फॉलो करते और उसके क्या ट्राई करती, वो काइट को कैच करने की ट्राई करती और टीयर यानी उसको फाड़ में फाड़ देती it off with my beak. Beak यानी मेरी चांच से वो काइट को मैं क्या कर देती, फाड़ देती, राइट। नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं, ओके माय डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम आ, यही देखेंगे unit seven chapter one a kite, right. Okay, next lecture में हम आगे का चैप्टर देखेंगे। Thank you.